Hello friends and welcome to our channel. My name is Adarsh Krishna and you are watching Bright Academy channel. Friends, आज के इस वीडियो में यार हम लोग रिव्यू करने वाले हैं आपका Maulana Abul Kalam Azad University of Technology West Bengal. तो ये जो यूनिवर्सिटी है काफ़ी इंपॉर्टेंट है wbjee के पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि जो most of the private colleges हैं फिर प्राइवेट इंजीनियरिंग कॉलेजेस हैं wbjee के अंडर, वो इसी यूनिवर्सिटी से एफिलिएटेड है। तो इसके बारे में हम डिटेल में बात करेंगे इस वीडियो में। हम जानेंगे इसके कैंपस के बारे में, रैंकिंग के बारे में, कौन कौन से आपकी बीटेक में कोर्सेज प्रोवाइड करती है, Fees क्या है, कट ऑफ क्या है, प्लेसमेंट क्या है, इसके बारे में हम डिटेल में बात करेंगे इस वीडियो में। और मैं आपको ये भी बताऊंगा कि आपको इस यूनिवर्सिटी या फिर इस इंस्टीट्यूट में एडमिशन लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। अगर लेना चाहिए तो क्यों लेना चाहिए, अगर नहीं लेना चाहिए तो क्यों नहीं लेना चाहिए, इसके बारे में डिटेल में बात होगा इस वीडियो में। तो देखो यार, सबसे पहली बात तो अगर आपको इस इंस्टीट्यूट में या इस यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना है तो आपको तभी लेना चाहिए जब आपका एडमिशन कोई I I Ts, N I Ts, I S T Shibpur, Jadavpur या फिर wbjee के कोई भी टॉप इंजीनियरिंग कॉलेजेस में नहीं होता है, तभी आपको इस इंस्टीट्यूट में एडमिशन लेना चाहिए, ठीक है। अब बात करते हैं इस इंस्टीट्यूट के बारे में। तो ये जो आपका यूनिवर्सिटी है Maulana Abul Kalam Azad University of Technology, ये इस्टेब्लिश हुआ था आपका 2001 में। तब इसका ये कैंपस नहीं था जो आप पिक्चर में देख रहे हो। ये जो स्टार्ट हुआ था, इसका फंक्शनिंग जो स्टार्ट हुआ था वो था बंगाल्स आर्काइव बिल्डिंग में, ठीक है। और तब इसका नाम था West Bengal University of Technology. कुछ सालों पहले इसका नाम बदल कर कर दिया गया Maulana Abul Kalam Azad University of Technology West Bengal, ठीक है। और इसका जो कैंपस भी आप देख रहे हो पिक्चर में, ये कुछ सालों पहले रेडी हुआ, पहले ये कैंपस नहीं था, पहले इसका दूसरा कैंपस था, ठीक है। अब बात करते हैं इसके कैंपस के बारे में डिटेल में। तो इसका जो कैंपस है वो बहुत बड़ा नहीं है, एक डिसेंट स्पेस है, ठीक है। आपका 40 एकर्स का कैंपस है और कैंपस के अंदर आपको रहने खाने की फैसिलिटीज़ प्रोवाइड की जाती है। सेपरेट बॉयज़ के लिए और गर्ल्स के लिए हॉस्टल यहाँ पे दिए हुए हैं, ठीक है। और कैंटीन की भी फैसिलिटीज़ यहाँ पे प्रोवाइड की जाती है। तो आप देख रहे हो ये जो आपका कैंपस लोकेटेड है आपका नाडिया डिस्ट्रिक्ट हरिनघटा में, या हरिनघाट में आपका लोकेटेड है वेस्ट बंगाल में, ठीक है, कैंपस। अब बात करते हैं कि कैंपस के अंदर आपको और भी कौन-कौन सी फैसिलिटीज़ प्रोवाइड की जाती है। या तो स्पोर्ट्स फैसिलिटीज़ में आपको फुटबॉल क्रिकेट के लिए यहाँ पे, अ, प्ले ग्राउंड्स है, ठीक है, तो आप वहाँ पे खेल सकते हो, ठीक है। अब बात करते हैं कि एकेडमिक से रिलेटेड क्या-क्या फैसिलिटीज़ यहाँ पे अवेलेबल है। तो देखो यहाँ पे कैंपस के अंदर आपको लाइब्रेरी भी मिलेगी जहाँ पे आपको ई रिसोर्सेज भी अवेलेबल है। आपके लाइब्रेरी में टोटल बुक्स है 25,965 बुक्स और 10,131 ई बुक्स हैं, ठीक है। और एक और इम्पॉर्टेंट बात यहाँ पे लिखा हुआ है, the library is focusing on e resources due to shortage of space. तो इंस्टीट्यूट ने खुद एक्सेप्ट किया है कि इनके पास शॉर्टेज ऑफ स्पेस है, मीन्स लाइब्रेरी कुछ बहुत ज़्यादा बड़ी नहीं है, इसलिए ये लोग ई रिसोर्सेज पर फोकस कर रहे हैं, ठीक है। और एक और बात, यहाँ पे जो एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ है वो कुछ बहुत ज़्यादा नहीं है, मीन्स बहुत ज़्यादा फोकस नहीं किया जाता है एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ पर, ठीक है, काफ़ी रेयर है, ठीक है। और अकेडमिक्स की बात की जाए कि पढ़ाई कैसी होती है, तो इसका जो ड्रॉबैक है अकेडमिक्स वो ये है कि इसका जो सिलेबस है काफ़ी पुराना है, मीन्स रिवाइज़ नहीं किया गया इनका सिलेबस को, ठीक है।
It follows old curriculum. इससे प्रॉब्लम क्या होती है स्टूडेंट्स को, प्रॉब्लम ये होती है कि जो इनका सिलेबस है वो बहुत सारे कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन जैसे ई ए सी वगैरह हो गए तो उसे मैच नहीं कर पाते, जिससे बच्चों को बहुत सारी प्रॉब्लम होती है, ठीक है, एग्ज़ाम देने में या फिर प्रिपेयर करने में। और एक और यहाँ पे आपको इसमें प्लस पॉइंट ये है कि आपके पास कॉलेज में काफ़ी फ्री टाइम है, जैसा कि आप देख सकते हो कुछ एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ है नहीं, तो आप यहाँ पे क्या कर सकते हो, आपको प्रिपेयर करना चाहिए। और भी अदर कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन जो इंजीनियरिंग से रिलेटेड है उसके लिए आप यहाँ पे प्रिपेयर कर सकते हो, जैसे गेट हो गया, आई ई एस हो गया, कैट हो गया, इन सब चीज़ों के लिए आप प्रिपेयर कर सकते हो इस कॉलेज में, ठीक है। अब बात करते हैं इस कॉलेज की रैंकिंग के बारे में। तो इसका जो रैंकिंग है 2020 में वो है 157। ये आपका एन आई आर एफ यानी एम एच आर डी की तरफ से दिया गया है 157 रैंक इस कॉलेज को, यूनिवर्सिटी को, ठीक है। बात करते हैं कौन कौन सी कोर्सेज प्रोवाइड करती है। तो आपका ये दो ही ब्रांच ऑफर करता है बीटेक के लिए यानी इंजीनियरिंग के लिए, एक है कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग और दूसरा है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, ठीक है। और अगर बात करें कि इन ब्रांचेस में पढ़ाई कैसी होती है यार, तो देखो यहाँ पे आपको दोनों तरह के फैकल्टीज़ मिलेंगे, जो आपको पढ़ाएंगे नहीं पढ़ाएंगे, कोई अच्छा पढ़ाते हैं या फिर कोई बस नाम के लिए पढ़ाते हैं, आपको यहाँ पे हर तरह का फैकल्टीज़ मिलेगा, ठीक है। लेकिन जो अच्छे पढ़ाने वाले फैकल्टीज़ है वो बहुत कम है, मीन्स क्वालिटी फैकल्टीज़ की यहाँ बहुत ज़्यादा कमी है, ठीक है, इस यूनिवर्सिटी में। अब बात करते हैं कि इस यूनिवर्सिटी का फ़ी कितना है। तो फ़ी कुछ बहुत ज़्यादा नहीं, काफ़ी सस्ता है, ठीक है। आपको देख लो बीटेक सी एस सी और बीटेक I T के लिए जो आपको टोटल Fees है वो है one lakh ninety two thousand three hundred, दोनों के लिए one lakh ninety two thousand three hundred. फिर अगर यही दोनों ब्रांचेस में अगर टी एफ डब्ल्यू स्कीम के अंडर आप एडमिशन लेते हो तो आपको सिर्फ जो टोटल फ़ी चार साल का लगेगा वो लगेगा बारह हज़ार तीन सौ, ठीक है, ट्वेल्व थाउजेंड थ्री हंड्रेड, बारह हज़ार तीन सौ आपका चार साल का Fees लगेगा। और अगर बात की जाए लेटरल एंट्री के थ्रू अगर आप यहाँ पे एडमिशन लेते हो सी एस सी और I T में, तो आपका जो टोटल Fees लगेगा वो लगेगा one lakh forty four thousand three hundred fifty, one lakh forty four thousand three hundred fifty दोनों ब्रांचेस के लिए। तो Fees यहाँ की कुछ बहुत ज़्यादा नहीं है, ठीक है। ट्यूशन फ़ी जो टी एफ डब्ल्यू के कैंडिडेट्स हैं उनको ज़ीरो लगता है, और ट्यूशन फ़ी जो नॉर्मल जनरल स्टूडेंट्स हैं उनको लगता है ट्वेंटी फाइव थाउजेंड ऑड सेमेस्टर में और इवन सेमेस्टर में ट्वेंटी थाउजेंड, ठीक है, जो कि आपका टोटल आठ सेमेस्टर के लिए देना पड़ता है। अब बात करते हैं कि कट ऑफ क्या है इस कॉलेज का। तो यार कंप्यूटर साइंस का जो जनरल का कट ऑफ देखा जाए तो आपका क्लोजिंग रैंक है two thousand one hundred seventy three. फिर जनरल में फिजिकली हैंडीकैप में आपका कट ऑफ है twenty two thousand seven hundred twenty. S C का क्लोजिंग रैंक है आपका twelve thousand eighty seven. S T का क्लोजिंग रैंक है thirty six thousand four hundred ninety two. O B C A यानी ओ बी सी के जो नॉन क्रीमी लेयर के स्टूडेंट्स हैं उनका जो कट ऑफ है क्लोजिंग रैंक है वो six thousand eight hundred fifty six, यानी अगर आपका six thousand eight hundred fifty six के अंडर जो रैंक आ जाता है तो आप इस यूनिवर्सिटी में कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग में एडमिशन ले सकते हो। फिर ओ बी सी बी यानी क्रीमी लेयर के स्टूडेंट्स के लिए आपका क्लोजिंग रैंक है थ्री थाउजेंड एट हंड्रेड थ्री, ठीक है। और फिर कंप्यूटर साइंस में टी एफ डब्ल्यू की बात की जाए, टी एफ डब्ल्यू के लिए आपका क्लोजिंग रैंक है two thousand eight hundred forty six. तो ये आपका टी एफ डब्ल्यू रैंक नहीं है, जनरल रैंक है, ठीक है, इसको ध्यान रखिएगा आप, जनरल रैंक है। इसी तरह आपका I T branch में जो कट ऑफ है जनरल कैटेगरी के लिए वो है two thousand eight hundred eighty seven, फिजी फिर फिजिकली हैंडीकैप्ड के लिए है forty thousand three hundred ninety eight, एससी के लिए है fifteen thousand nine hundred eighty four. S T का आपका क्लोजिंग रैंक है sixty three thousand four hundred eighty six, यानी अगर आप साठ हज़ार के अंडर आपका रैंक आ जाता है एस टी कैटेगरी में तो आप यहाँ पे एडमिशन ले सकते हो, ठीक है। फिर ओ बी सी ए का है अराउंड नाइन थाउजेंड यानी nine thousand one sixty six, O B C B का आपका five thousand one hundred six और इसी में आपका आई I T में टी एफ डब्ल्यू कैंडिडेट्स के लिए जो क्लोजिंग रैंक है वो है three thousand eight hundred fifty six. Okay, अब बात करते हैं इस कॉलेज की प्लेसमेंट के बारे में। तो ये आप जो यहाँ प्लेसमेंट देख रहे हैं ये इनका ऑफिशियल डेटा है जो इन्होंने एन I R F को सबमिट किया था, ठीक है। तो इसके बारे में हम डिटेल में बात करेंगे इस वीडियो में। तो यार देखो, आपका यहाँ पे लास्ट थ्री सेशंस का आपका दिया हुआ है, ठीक है। लास्ट थ्री सेशन का आपका मीडियन सैलरी दिया हुआ है। मीडियन सैलरी क्या होता है, जैसे कि देखो दो हज़ार अठारह उन्नीस का आपका मीडियन सैलरी है थ्री लैक्स, यानी दो हज़ार अठारह उन्नीस में जितने भी बच्चे प्लेस्ड हुए हैं उनको फिफ्टी परसेंट बच्चों को तीन लाख से ऊपर का पैकेज लगा है और बाकी फिफ्टी परसेंट बच्चे को तीन लाख से नीचे का पैकेज लगा है। यही होता है मीडियन सैलरी का मतलब, ठीक है। तो जैसा कि आप देख सकते हो दो हज़ार सोलह सत्रह में जो मीडियन सैलरी था वो आपका था फोर लैक्स, यानी फिफ्टी परसेंट बच्चों को फोर लाख से नीचे का और बाकी फिफ्टी परसेंट बच्चों को फोर लाख से ऊपर का पैकेज लगा। फिर दो हज़ार सत्रह अठारह में देखें तो मीडियन सैलरी आपका थ्री लैक्स था, दो हज़ार अठारह उन्नीस में भी थ्री लैक्स। अब यहाँ पे देखो कि जो टोटल स्टूडेंट्स आपके आए थे फर्स्ट ईयर में, ठीक है, साठ, और इसमें ग्रेजुएट हुए थे फिफ्टी नाइन और प्लेस्ड हुए बस अट्ठाईस, ठीक है। मीन्स फिफ्टी नाइन स्टूडेंट्स में बस ट्वेंटी एट स्टूडेंट्स ही प्लेस्ड हुए थे दो हज़ार सोलह सत्रह में। फिर अगर बात की जाए दो हज़ार सत्रह अठारह में तो आपके सिक्सटी वन स्टूडेंट्स ग्रेजुएट होते, उसमें पच्चीस ही स्टूडेंट्स प्लेस्ड हुए। तो आप देख सकते हो प्लेसमेंट रेशियो काफ़ी ख़राब है यहाँ का, ठीक है। जो प्लेसमेंट परसेंटेज है काफ़ी ख़राब है यहाँ का, अराउंड फिफ्टी परसेंट भी नहीं है, फिफ्टी परसेंट से भी नीचे है आपका जो प्लेसमेंट परसेंटेज। अगर दो हज़ार अठारह उन्नीस की बात की जाए तो देखिए फोर्टी एट स्टूडेंट्स ग्रेजुएट हुए थे, उसमें फोर्टी स्टूडेंट्स प्लेस्ड हुए हैं, मीन्स थोड़ा अच्छा है पहले से, ठीक है, जो प्लेसमेंट का परसेंटेज है। लेकिन जो सैलरी है वो तो घट ही गई, आप देख सकते हो चार लाख से आपका सीधा तीन लाख हो गया है, ठीक है, मीडियन सैलरी। अब बात करते हैं यार, देखो यहाँ पे two thousand eighteen nineteen session का आपका दिया हुआ है कितने बच्चे प्लेस्ड हुए थे, तो अराउंड आप यहाँ पे देख सकते हो कि एक बच्चा हायर स्टडीज़ के लिए आपका आईआईटी दिल्ली में गया, बाकी 43 स्टूडेंट्स प्लेस्ड हुए हैं। और आप देख सकते हो कंपनीज़ कौन कौन से, मेनली यहाँ पे आपके मास रिक्रूटिंग कंपनीज़ हैं, जैसे हो गया आपका इन्फोसिस, टीसीएस। देख सकते हो इन्फोसिस कितने बार है, इन्फोसिस, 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 फिर Infosys, TCS, Infosys, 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 TCS, Cognizant, Infosys, Infosys, TCS. तो आप देख सकते हो यहाँ पे मेनली आईटी सर्विसेज कंपनीज आते हैं और या मास रिक्रूटिंग कंपनीज यहाँ से प्लेसमेंट दे के जाती है, ठीक है। कोई बहुत बड़ी बड़ी कंपनीज आती नहीं और कुछ बहुत ज़्यादा पैकेज यहाँ पे जाता नहीं है। जो एवरेज पैकेज रहता है अराउंड थ्री टू फोर लैक्स रहता है इस यूनिवर्सिटी का, ठीक है। सो गाइज, इस वीडियो में हमने बात की Maulana Abul Kalam Azad university of technology के बारे में, यानी makaut का हमने कंप्लीट रिव्यू किया, हमने जाना उसका कैंपस कैसा है, कौन कौन सी फैसिलिटीज़ आपको कैंपस में प्रोवाइड की जाती है, ठीक है। तो हॉस्टल फैसिलिटीज़ आपको प्रोवाइड की जाती है, फिर रैंकिंग क्या है वन फिफ्टी है, कट ऑफ कितना है उसके बारे में भी जाना, आपका ब्रांचेस कौन कौन से हैं, कंप्यूटर साइंस और आईटी ब्रांचेस के बारे में हमने जाना, ठीक है। वहाँ पढ़ाई कैसी होती है, तो पढ़ाई एकेडमिक्स का हाल कुछ बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं है। एग्जामिनेशंस के जो शेड्यूल्स हैं वो भी टाइम पे नहीं आते, रिजल्ट भी वहाँ के टाइम पे नहीं आते, ये भी मुझे स्टूडेंट से इशू पता चला है, ठीक है। ऐसे ऐसे इशू है। So that's all in this video guys. If you find this video helpful, please like and share this video with your friends and do subscribe to our channel to get more updates. Thanks for watching.